हेलो फ्रेंड्स, आज मैं लेकर आई हूँ आपके लिए बहुत ही स्पेशल इंडिया के त्यौहार वाली मिठाई जो कि है गुजिया। तो होली और दिवाली जैसे त्यौहार में जब तक गुजिया ना बने तब तक तो पूरा मज़ा आता ही नहीं है। लेकिन ये बनाने में थोड़ी मेहनत होती है और इसके साथ कई लोगों को ये शिकायत होती है कि बीच में फूट जाते हैं या इनकी ठीक से क्रिस्प कवर नहीं बनती। तो मैं आज आपको कई टिप्स के साथ ये रेसिपी बताऊंगी। तो चलिए फिर शुरू करते हैं। और रेसिपी आगे शुरू करने से पहले यदि आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिएगा। तो चलिए बढ़ते हैं रेसिपी की तरफ। तो सबसे पहले गुजिया का कवर बनाने के लिए हम उसका आटा तैयार करेंगे। तो यहाँ पे मैं ले, ले रही हूँ दो कप मैदा। ये एक कप है और ये दो कप हो गया हमारा मैदा। और अब हम इसमें डालेंगे बहुत ही कम, मतलब एक चौथाई चम्मच, एक चुटकी कह सकते हैं, नमक इसमें डाला है। हल्का सा इसको मिक्स करेंगे। अब इसमें वन फोर्थ कप हमें डालना है घी। ये घी बनाने से इनका कवर बहुत ही कुरकुरा बनेगा, एकदम खस्ता। घी और आटे को, मैदा को अच्छी तरह से मिक्स करना है। तो मैदा के हर कण पे घी लग जाएगा अच्छी तरह से। तो घी मैदे में अच्छी तरह से मिल गया है और इस तरह से हम यदि इसकी मुट्ठी बांधने की कोशिश करेंगे तो ये शेप होल्ड करता है। इसका मतलब मोयन ठीक से लग गया है। तो अब इसको हम हल्का गर्म, बहुत ही हल्का गर्म कुनकुना पानी लेकर इसे गूंधेंगे और करीब करीब इसमें आधा कप पानी लगेगा हमें। दो कप मैदा में करीब आधा कप ला पानी हमें लगेगा और इसका हम सख्त डो बना लेंगे। तो इस तरह से मैंने इसका कड़ा डो गूंद के रख दिया है और इसे हम करीब पंद्रह मिनट रेस्ट करने के लिए रख देंगे। इस पर ढक्कन लगाना बहुत ज़रूरी है, नहीं तो ये सूख जाएगा। मैं इसको रख देती हूँ साइड में करीब पंद्रह मिनट के लिए। चलिए, जब तक ये सेट होता है हम फिलिंग बना लेते हैं। अब मैंने गैस पे रख दिया है एक पैन और इसमें सिर्फ एक टीस्पून मैं घी डाल रही हूँ, ज़्यादा नहीं। मैंने लिए हैं थोड़े काजू और बादाम, करीब दस बारह काजू और दस बारह बादाम। तो सबसे पहले हम इन्हें इसमें सेक लेंगे अच्छी तरह से। तो देखिए काजू और बादाम अच्छी तरह से भुन गए हैं, थोड़े से पिंकिश हो गए, तो इनको मैं निकाल लेती हूँ। अब इसी बचे हुए घी में मैं वन फोर्थ कप रवा या सूजी डाल रही हूँ और इसे हम धीमी आंच पर भून लेंगे अच्छी तरह से। ऐसे चलाते हुए हम सूजी को भून लेंगे। तो ये सूजी या रवा अच्छी तरह से भून गया, इससे अच्छी खुशबू आ रही है और इसका रंग भी हल्का गुलाबी बादामी सा हो गया। तो अब इसमें मैं डाल देती हूँ वन फोर्थ कप नारियल का बुरादा। आप चाहें तो इसे घर में बना भी सकते हैं। मैंने ये यहाँ मार्केट से तैयार ख़रीदा है नारियल का चूरा। अब इसको सिर्फ आधा मिनट हमें भूनना है।
तो ये तैयार है बिल्कुल भून कर और इसे मैं एक प्लेट में निकाल लूँगी। और अब हम मैंने लिया है यहाँ पे मेन इंग्रेडिएंट जो कि है मावा। तो करीब 100 ग्राम मावा या आधा कप मावा आप यहाँ पे ले लीजिए और इसे थोड़ा सा तोड़कर हमें धीमी आंच पर अच्छी तरह से भूनना है ताकि मावा जल्दी ख़राब नहीं हो, नहीं तो गुजिया की फिलिंग हमारी जल्दी ख़राब हो जाएगी और ज़्यादा दिन वो नहीं टिकेंगे। मावे में थोड़ा जो गीलापन है वो इस तरह से भून के हमें सुखा देना है। पहले ये थोड़ा और गीला होगा और उसके बाद ये सूखेगा। ये जो थोड़ा पतला हो गया था अब ये फिर से गाढ़ा होने लगा है। हमें फिर भी इसे बहुत धीमी आंच पे भूनते ही रहना है, चलाते हुए भूनते रहेंगे।
तो देखिए हमारा मावा अच्छी तरह भुन गया है, इसका रंग भी बदल गया है, ये हल्का बादामी गुलाबी सा हो गया और इसने घी छोड़ दिया है, तो पैन को अच्छी तरह छोड़ रहा है ये। तो अब इसको हम गैस मैंने बंद कर दिया और इसको हम निकाल लेते हैं।
तो यह भुना हुआ मावा और भुना हुआ सूजी और नारियल का बुरादा, इनको ठंडा होने के बाद हम एक साथ मिक्स करेंगे। तो इन्हें हम ठंडा होने के लिए छोड़ देते हैं। अब इसमें मैंने ली है तीन से चार हरी इलायची, तो इसे हम कूट कर महीन इसका चूर्ण बना लेंगे। तो ये भी मैं इसमें डाल रही हूँ, चार इलायची का पाउडर है ये। वन फोर्थ कप इसमें हम डालेंगे पिसी हुई चीनी। यदि आप ज़्यादा मीठा पसंद है तो आप थोड़ा ज़्यादा भी डाल सकते हैं। और ये जो काजू बादाम हमने तले थे इन्हें भी हम मिक्सी में दरदरा पीस लेंगे। तो इन्हें मैंने दरदरा कूट लिया है, अब इसको भी हम इसमें डाल देंगे। अब ये सारा मिक्सचर ठंडा हो गया है तो हम इसे अच्छी तरह से मिला लेंगे। हमारी फिलिंग देखिए बिल्कुल रेडी है और इसको हम साइड में रख के अब हम गुजिए का कवर बेलना शुरू करते हैं। ये है हमारा आटा जो अच्छी तरह से बिल्कुल सेट हो गया है। अब इसको थोड़ा सा हम फिर से मसल लेंगे। मसलने के बाद इसके हम छोटे-छोटे लोई अब तोड़ेंगे। तो पहले इसको मैं दो टुकड़ों में डिवाइड कर लेती हूँ और अब इसकी छोटी-छोटी लोई इस तरह से मैं इसकी लोई बना रही हूँ। इस तरह से छोटी-छोटी, आपको छोटी या बड़ी कैसी गुजिया बनानी है उस तरह से आप लोई की साइज़ रख सकते हैं। मैं इसे एक छोटे नींबू के आकार का तोड़ रही हूँ अभी। तो अभी फ़िलहाल मैंने आधे आटे की लोइयाँ तोड़ ली है और अब इसको पहले हम अच्छी तरह से इस तरह से गोला बना लेंगे। तो मैं एक लोई शुरू करती हूँ, तब तक इसे ढक के रखना ज़रूरी है। तो साइड में इसे ढक के रखते हैं और इसको मैं यहाँ पे बेलूँगी। इससे पहले इसमें थोड़ा सा घी हम लगा देंगे। तो ये रोलिंग सरफेस पे और रोलिंग पिन यानी बेलन पे दोनों पे थोड़ा-थोड़ा घी हम लगा के अब इसको रख के बेलेंगे। मीडियम बेलना है, ना बहुत पतला ना बहुत मोटा।
और यदि आपसे एकदम गोल नहीं मिल रहा है तो आप किसको, इसको किसी डिब्बे या ग्लास की सहायता से गोल काट सकते हैं। तो इस तरह से इसे काट सकते हैं, पर मुझे यहाँ ज़रूरत नहीं है तो मैं इसे ऐसे ही रख रही हूँ। अब इसमें किनारों पे पहले हम लगा देंगे पानी। कभी-कभी हम ये गलती करते हैं कि इस पर पहले सारण रख देते हैं और फिर पानी लगाते हैं, तो किनारे में जो चला गया है वहाँ पे चिपकता नहीं ठीक से और तलते समय खुल जाता है। परंतु पहले यदि आप पानी लगाओगे तो ये गलती नहीं होगी। तो अभी इसमें बिल्कुल सेंटर में हमें रखना है थोड़ा सा पूरन या फिलिंग, और अब इसे हम फोल्ड कर देंगे। इस तरह से इसको फोल्ड करेंगे और इसे दबा दबा कर अच्छी तरह से किनारे चिपका देंगे। ऐसा करने के बाद ना इसे अच्छी सी डिज़ाइन देने के लिए इस तरह से किसी फोक से उसे दबा देंगे हम। यदि आपके पास कोई अच्छा कुकी कटर या कुछ है तो आप उससे भी इसको सुंदर डिज़ाइन दे सकते हैं, या फिर आप mould है तो mould में भी इसको डालकर बना सकते हैं। तो इस तरह से देखिए हमारी एक गुजिया बिल्कुल तैयार है तलने के लिए। इसे हम साइड में रख देते हैं अभी और दूसरी गुजिया तैयार करेंगे। इसी तरह से हम दूसरा गुजिया बना रहे हैं। तो याद रहे किनारों पे पहले पानी लगाना है, उसके बाद सेंटर में हमें फिलिंग रखनी है, चिपकाना है इस तरह से। और अब इसे फोक से, उससे दो फ़ायदे होंगे फोक से प्रेस करने से। एक तो ये है कि ये अच्छे से चिपक जाएगा और दूसरा ये इसमें सुंदर डिज़ाइन भी बन जाएगी। तो हमारी दूसरी गुजिया भी बन गई है। इस तरह से हम सारी गुजिया बना लेंगे एक एक करके। तो हमने थोड़े से गुजिया इस तरह से शेप किए हैं। चलिए इन्हें अब फ्राई करते हैं हम लोग। तो मैंने यहाँ तेल चढ़ा दिया है, तेल देख लेते हैं तो हल्का गर्म हो गया है। यदि आप हो सके तो इन्हें घी में तलेंगे तो ये बहुत ही स्वादिष्ट बनेंगे, लेकिन यदि आप तेल में भी तल रहे हैं तो एक छोटी सी टिप है आपके लिए, इसमें एक चम्मच बस आप शुद्ध घी डाल दीजिए तो आपके गुजिया में घी की खुशबू भी आएगी। अब इसे गर्म होने देते हैं घी को भी फिर से। और अब ये गुजिया मैं एक एक करके इसमें डाल दूंगी। तेल मध्यम चाहिए हमें, गर्म, ना तो बहुत गर्म ना बहुत ठंडा। तो इस तरह से गुजिया इसमें डालना है हमें। और अब इसे हमें छेड़ना नहीं है थोड़ी देर, बस थोड़ी देर गुजियों को हम ऐसे ही अपने आप होने देंगे। बहुत हल्के से सिर्फ इसे हिलाया मैंने। अब इसको हम थोड़ा सा तलने के लिए पलट देंगे। तो हर एक को बहुत ही हल्के हाथ से हमें पलटना है।
गुजिया हमारे फूल के ऑलमोस्ट डबल हो जाते हैं साइज़ में। इनके अंदर फिलिंग पूरा फैल जाती है फिर अच्छी तरह से। बस धीमी आंच पर और थोड़ा दूसरी तरफ भी कुक होने देंगे। तो ये सारे गुजिया तैयार हैं। अब इन्हें मैं निकाल लेती हूँ एक प्लेट में, एक एक करके, बहुत सावधानी से, क्योंकि ये बहुत ही डेलिकेट होते हैं। गुजिया का रंग आप वाइट या लाइट ब्राउन, पिंक जैसा चाहे रख सकते हैं। मुझे ये थोड़े ब्राउन पके हुए ही पसंद हैं। इसी तरह से और गुजिया तल लेते हैं। ये ध्यान रखना है कि आंच बिल्कुल भी तेज़ नहीं होनी चाहिए और इन्हें छेड़ना नहीं है थोड़ी देर डालने के बाद तेल में।
हमारे गुजिया अच्छी तरह से ब्राउनिश पिंक बनकर तैयार हो गए। इन्हें मैं निकाल लेती हूँ।
तो हमारी होली स्पेशल गुजिया बिल्कुल बनकर तैयार है और बहुत ही क्रिस्पी बनी है ये। मैं आपको एक तोड़ कर दिखाती हूँ यहाँ पे। ये देखिए, और इसकी फीलिंग देखिए कितनी अच्छी मॉइस्ट फीलिंग है इसकी, बिल्कुल रिच फीलिंग और क्रिस्प इसका कवर बना है। तो इस रेसिपी को आप ट्राई करके ज़रूर देखिएगा और इसकी टिप्स को भी आजमा के देखिएगा। आपको बहुत आसानी से गुजिया बनाने में मज़ा आएगा, उसमें कोई तकलीफ़ नहीं होगी। तो मैं मिलती हूँ और रेसिपीज़ के साथ, तब तक के लिए मिलते हैं फिर से। Happy Diwali, happy Holi, bye.